अग्याइज अभी सुभा के च्छे बज रहे हैं और हम दूनों नादों के रेडियो हो चुके हैं बस अब मंदिर में जा रहे हैं आर्थिया टेंड करेंगे उसके पाद दर्शन करेंगे और उसके बाद में आपको बता हैं डीटेल में बाला जी के बारे में चली चलते हैं जै बाला जी माला की अब तो दोस्तो आरती खत्म होने के बाद हम दर्शन के लिए लाइन में लग चुके हैं और आप देख सकते हैं काफी लमबी लाइन है तो हमें लग रहा है लगवक़ में एक से देखन गंटा लगेगा टोटल दर्शन करने के लिए और आप देख सकते हैं हमने अपना प्रशाद भी ले लिया है ये जो आप छोटा डोना देख रहे हैं इसको दर्खास बोलते हैं और ये जो बड़ी थाली है इसको अर्जी बोला जाता है तो दोस्तों ये जो भोग है वो बाला जी महराज के लिए है और इसके बाद हमको उड़त की दाल का और चावल का भी भोग लगाना है वो प्रेत्रा सरकार और बहरबाबा चड़ेगा बाद में मंदिर के अंदर आ गया है और देख सक्का कितनी लंबी लंबी लाइने लगे हैं अब ही हमें कम से कम 15-15 बेस मिन लगेंगे अंदर तक पहुचने के लिए अब ही तो लाइनों मगडे है चलिए देखते कितना टाइम लगता है जै श्रीराम कितना जू करते क्थे है कितना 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 कितन愚 झाल झाल तो दोस्तो हमने बाला जी महाराज को लड़ू का भोग लगा दिया है और जब आप बाला जी महाराज को भोग लगा कर बाहर निकलते हैं तो राइट साइड में बहरोबाबा का मंदीर है जिने काली उड़त का भोग लगा जाता है और उसके बाद उपर जाकर पेतर सरगार जी का मंदीर है जिने चावल का भोग लगा जाता है सो दोस्तों सारा भोग लगाने के बाद जो परशाद बचता है उसमें से दो लड़ू निकाल कर बाकी आपको सर के ओपर गुमा कर पीछे पाड़ी पर डालना होता है इसके हलाबा हमको एक राजबोग परशाद मिलता है बाला जी के हाँ से वो आप अपने घर भी ले जा सकते हो तो दोस्तों अभी हम परशाद चड़ा कर बाहर आ गए है और अभी हम मंदिर के में गेट के सामने है बाला जी मंदिर के ठीक सामने है राम जी का मंदिर तो वो भी काफी अच्छा बना हुआ है चलिए आपको अंदर से दिखाते हैं तो दोस्तों अभाला जी महराज की दर्शन करके आ गए है हमने 9 बजे दर्शन करके हम फ्री हो चुके थे और अभी टाइम हो है साड़े नो और हम इस वक्त है प्रिंस बोजनालिया पर हम यापर ब्रेक पास्त के लिए है और ब्रेक पास्त के बाद हम यहां से जाएंगे काली माधा मंदीर के लिए जो है फीन पाडी पर और उसका पूरा रास्ता कवर करते भी दिखाएंगे आपको काफी अच्छी से दर्शन हुए है काफी अच्छी से दर्शन हुए पिछली पार जाब मैं आए ता हमें चार गंटे लाइन में लगना पड़ा था उसके बाद सु दोस्तों यहां से जाता है जो तीन पाडी का रस्ता है आप सामने देख सकते है यह रिपाला जी का मंदिर और इधर से में जा रहे हैं तीन पाडी की और तो आइये चलिए आपको लिएआगर चल्के तीन पाडी के निचे है है का Yap कि तो कुछ थो खख़ह चारो है तो हम यह पे लिक्था दिख भडी नाईए नजरा रहा रहा है किना अच्छआ लग रहा है पूर एक रगव जिचन्न नजरा लग रहा रहा हैया हैं और आप सामने किपनी विशाल ने भी वे चक्र चलते हैं उपर झाल झाल पहाड़ कर लिया और जो तीनों पहाड़ है उसमें से पहला पहाड़ी सबसे अधा स्टीप है सबसे खड़ी चड़ा इसी की है आगे की जो पहाड तो सीधा सीधा रसता है और थोड़ी सी चड़ा है ज्यादा चड़ा謝 नहीं ज्यादा जाद दिकता ही नहीं क्योंकि आदत पड़ी है अपर ट्रेकिंग करने की जाद राइस्टूनी ली आमने बीच में कंटिनीवसी चलते आया है बीच में जंग थोड़ी देर रुके थे तो चलिए दोस्तों बागे चलते जै शरीबाला जी महाराज तो दोस्तों आप पीछे देख सकते हो यह जो गेट है यह है दूसरे पाड के एंड का गेट यहाँ पर दूसरा पार एंड हो जाता है और यह जो सेकिंड पार था यह हमने लग बाग 5-10 मिनट में क्रोस कर लिया क्योंकि इस पर कोई पर भी चड़ाई नहीं है विलगुल को और अब यहां से स्टार्ट होगा हमारा थीसरा पार्ड आई आपको दिखा आई आपको दिखाते भी एक बार तो दोस्तों आप देख सकते हूँ है सामने हमारा थीसरा पार और वो उपर मंदिर देख रहे आपको उस मंदिर में जाना में वह है काली माता का मंदिर तो च दोस्तों आप मेरे पीछे देख सकते हैं यह है तीन पाड़ी का मंदिर यहां पर अंदर पंचमु के अनमान जी की पाली माता की और बहरबाबा की पूजा होती है तो आप देख सकते हैं आका नजारा को अंदर अंदर प्सेख का मान जा जोस्तों अंदर है त Built-D तो कैज अब हमने दर्शन कर लिया है चली नीचे चलते हैं यह से दो रास्ते कट जाते हैं एक रास्ता यह जिससे हम आये थे और एक रास्ता है यह जो शोटकुट है जो इदर से नीचे जाता है तो अभी हम इसी से जा रहे हैं तो अब हम आये गणिशपुरी महराज जी की समाधिस तल पे तो यहां की भी काफी माननेता है गाईस तो इसलिए अगर आप बेबाला जी आ रहे तो यहां पर भी ज़रूर आए तो चली आपको दिखाते हैं के दर्शन कर रहते हैं और दोस्तो इस जगा की यहां माननेता है कि जिस भी इंसान पर बुरी शक्तियों का साया होता है तो यहां कर वो उन सायों से मुक्ति पा सकता है और दोस्तो पुराने जमाने में आप देख सकते हैं सामने यहां पर जेल बने वेते तो इन जेल में लाके उन लोगों को टॉर्चर किया जाता था जिनके ओपर भी साया होता था फिर बाद में हुमन राइट्स वालों के अब्जक्शन पर यहां पर इस ब चीज़े बंद क तो दोस्तों हमें जहां पर भी दर्शन करने थे हम सारे दर्शन कर चुके हैं और जहने से पहले एक वार बाबाद के आगे हाथ जोड़के दर्कास लगानी पड़ती है पांच रुपे की और सेम यहीं आपको आने के बाद भी करना होता है आप जब भी आते हैं तब आपक आप अब मैरा हो जाएगा रहे प्यार जिली दियाखा है अब हम वापस होजी जाएगा जाहाए ना फिली हम जायेका आप सी हम पहले जाब आए तदि राइट से है ते पहले हम इस रास्ते चाहे जो पलवल मत्वरा वरंदावन होते हुए बरतपूर के रास्ते यहां पर और अब हम जा रहे हैं इस रास्ते से जो जाएगा अलवर गुडगा होते हुए दिल्ली तो अब हम यहां से निकल रहे हैं और चलते हैं और आगे कहीं जहां भी रुखेंगे महापर आप से मिलते हैं बालाजी महाराजी जैप दोस्तों ये लेफ्ट मुड़ के जो सीधी रोड जा रही है ये सीधा जा रही है जैपूर यहां से बढ़ता है बालाजी से 100 km तो आप काफी बसे वगेर भी जाते हैं जैपूर के लिए दिल्ली के लिए वहीं से बार से बालाजी मोड से तो आप बस से भी जैपूर वगेर जा सकते हैं जैपूर से आ रहे हैं तो आगे कुछी किलो मेटर पे कट आएगा राइट में जो जाता है बांदी कुई railway station की तरफ अगर आप ट्रेन से आ रहे हैं तो नीरेस्ट railway station यहां पर बढ़ेगा बांदी कुई का वहां से आपको काफी कोई भी सवारी मिल जाती है ज बालाजी मोर से कम से कम 10-12 km के बाद आया है और यहां से राइट लेने पर हमारा अलवर वाला रोड आ जाएगा जो सीधा में अलवर लेकर चलेगा तो डबल रोड मुझे लगता ही इसी रोड यहीं तक थी अब आगे यहां से राइट लेने पर हमें सिंगल रोड मिलेगी त तो चलेगा जहां से राइट लेते हैं तो गाइस हम दो बजे महंधी पुर से निकले थे और अभी अलवर 20 km है और अभी टाइम हो रहा है तीन शाम के तीन बच चुके हैं तो बाकी इसी रोड की बात मैं करूं तो रोड सिंगल है बट रोड अच्छी बनी हुई है और बीच-बीच में स्पीड ब्रेकर थोड़े जादा है सब्सक्राइब दिल्ली अभी 160 km बच्छा जैसे आप दे सकते है बोड में तो सबसे पहले आगा तीजारा फिर आगा बिवाडी उसके बार दारवेडा गुडगा होते हुए अपना दिल्ली अब शाम के पांच बजे होए है और हम दोनों काफी भूग लग रही थी तो हम यहां पे को स्नेक्स के लिए रोकिया है राजस्तानी होटल जाइच चलिए मैगी का वेट करते हैं वाकी होटल के जो चारो तरब का विए वो काफी अच्छा है एक बार आपको दिखाते हैं देखो संसेट हो रहा है लेफ्ट में अच्छी ती अब काफी रिफ्रेश्च फील कर रहे हैं अभी साड़े पाँच बजे है देखे कितना टाइम लगता है देली तक का चली चलते है तर चारो देखे कितना टाइम अच्छा है पाँव को देले हैं आपको देल सबस्रेक्श्णा तो गॉया जुख जी या मोग्रागरा पहुंच चुके हैं और आप या आप है जढ़िए पाहरीज ने साइबर आप दोस्तों जान जारा गॉख देखेंगे और अबी शबासाज बज़े या उन फूर। पहुंच चुके हैं और अभी भी हमें घर का लगे है एक गंटा तो आठ सब आठ तक हो जाएंगे घर अभी आठ बज रहे हैं और फाइनल अपने गर पहुंच गया है तो टोटल हमें चे गंटे लगे हम दो बज चले ते उम्मीद करते हैं आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करना न भूले और शेयर करना न झाल